हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल Israfil study में। तो आज हम लोग भिन्न का घटाव बनाना सीखेंगे, यानी हम इस वीडियो में बेसिक से बेसिक लेवल का भिन्न का घटाव बनाना सीखेंगे। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, जिससे कि आप किसी भी प्रकार के भिन्न का घटाव आसानी से बना सके। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर एक है तीन बट्टा चार माइनस दो बट्टा तीन। तो ये हमारा भिन्न है, इसका हम घटाव बनाएंगे। तो यहाँ ध्यान दीजिए, यहाँ तीन बट्टा चार है तो तीन को हम कहते हैं अंश और ये जो चार है इसे कहते हैं हर। इसी प्रकार यहाँ भिन्न है दो बट्टा तीन, तो दो है अंश और तीन है हर। तो अब देखिए भिन्न का घटाव बनाने का कॉन्सेप्ट। तो कॉन्सेप्ट दोस्तों ये है कि हम पहले हर का LCM लेंगे, यानी इसका हर है चार और यहाँ है हर तीन, तो इस दोनों हर का LCM लेंगे। तो देखिए हम हर का LCM कैसे निकालते हैं। तो यहाँ रफ में हम लिख लेते हैं संख्या है हर चार और तीन, तो इसका LCM निकालेंगे तो भाग करेंगे। तो हम इस चार और तीन में ऐसी संख्या से भाग करेंगे जिससे ये पूरा पूरा कट जाए। तो पहले हम दो से लगा लेते हैं, दो से चार पूरा पूरा कट जाएगा कितनी बार में, दो बार में, दो दूनी चार। अब यहाँ तीन है तो तीन दो से कटेगा नहीं कटेगा, तो इसे हम ऐसे ही उतार लेते हैं, ठीक है। अब देखिए दो है तो दो अभी भी दो से कटेगा कितनी बार में, पूरा पूरा एक बार में। तीन नहीं कटेगा, तीन को ऐसे ही उतार लेंगे। फिर देखिए यहाँ एक और तीन है तो एक तो एक ही है, लेकिन हमें तीन को भी काटना है, तो कौन सी संख्या से कटेगा, तीन से कटेगा। तो ये एक है और यहाँ तीन से तीन कटेगा एक बार में। तो यहाँ देखिए फाइनली एक एक आ गया। तो ये जो भाग करने का प्रक्रिया है ये समाप्त हो चुका है। अब हम यहाँ से LCM कैसे निकालेंगे, तो ये जो संख्या आया है ना लाइन के इस तरफ दो दो तीन, तो इसे गुना करेंगे तो हमारा LCM आ जाएगा, यानी दो गुने दो गुने क्या है तीन, तो गुना करेंगे क्या होगा बारह। तो बारह जो है ना यही हमारा LCM है, लघुत्तम है, ठीक है। तो हर का LCM यहाँ है बारह, तो हम लिखेंगे यहाँ एक बट्टा का लाइन लेंगे, ठीक है। तो हमने हर का LCM लिया है कितना है बारह, तो लाइन के ऊपर वाले भाग को हम कहते हैं अंश और नीचे वाले भाग को कहते हैं हर। तो हर में हम LCM जो आया है बारह, इसे यहाँ लिख लेते हैं, ठीक है।
अब देखिए, अब हम यहाँ क्या करेंगे, यहाँ हर को देखेंगे तो यहाँ इसका हर है चार। तो दोस्तों चार के पहाड़ा में कितनी बार में बारह आता है, तीन बार में, यानी हमारा LCM बारह आया है। तो हम हर को देखेंगे तो हर है यहाँ चार, फिर हम चार में देखेंगे कि कितना से गुना करने पर बारह आता है, तो चार में तीन से गुना करने पर बारह आता है, तो यहाँ अंश में तीन है, ठीक है। तो दोस्तों चार में यदि हम तीन से गुना करेंगे तो बारह होगा, तो हम कितना से गुना करेंगे तो बारह होगा, तीन से। तो अब हम उसी तीन से क्या करेंगे, जो अंश है ना इसमें गुना कर देंगे। यहाँ ध्यान दीजिए, हमारा LCM आया है बारह और यहाँ हर है चार, तो चार के पहाड़ा में कितनी बार में बारह आता है, तीन बार में। तो हम उसी तीन से ऊपर अंश में गुना कर देंगे तीन में, ठीक है। अब यहाँ माइनस है तो माइनस लिखेंगे। अब यहाँ देखिए, अब यहाँ भी हम इसका हर देखेंगे तो हर है तीन और हमारा LCM कितना है बारह। अब ध्यान दीजिए कि इस तीन में हम कितना से गुना करेंगे तो बारह होगा, चार से। तो चार से गुना करेंगे तो बारह होगा। तो उसी चार से अब हम क्या करेंगे, ऊपर जो अंश है ना दो, उसमें गुना कर देंगे चार से, ठीक है। तो अब गुना करेंगे ऊपर नीचे, तीन तिया नौ माइनस दो चौके आठ बट्टा में बारह। अब घटाएंगे तो नौ में से आठ माइनस करेंगे एक बट्टा में बारह, तो एक बट्टा बारह आ गया। तो यही होगा दोस्तों हमारा आंसर, ठीक है। आपको इस स्टेप में ध्यान देना है। चलिए एक और क्वेश्चन लेते हैं और इसे अच्छे तरीके से समझते हैं। क्वेश्चन नंबर दो है दोस्तों, पाँच बट्टा चार माइनस तीन बट्टा दो। तो इसका भी हम घटाव बनाएंगे। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, पहले हर का LCM लेंगे। तो हर है चार और दो, तो इसमें हम ऐसी संख्या से गुना करेंगे जिससे ये पूरा पूरा कट जाए। तो दो से चार और दो दोनों कट जाएगा, चार कट जाएगा दो बार में, दो एक बार में, फिर दो से दो कटेगा कितनी बार में, एक बार में, और ये एक, तो यहाँ फाइनली एक आ गया। तो अब हम क्या करेंगे, इस दोनों संख्या का गुना करेंगे तो LCM आ जाएगा। तो दो और दो को गुना करेंगे चार, तो चार हो गया हमारा LCM, ठीक है। तो यहाँ हम एक लाइन लेंगे, बट्टा का लाइन, हर में क्या लिखेंगे चार, क्योंकि LCM हमारा चार आया है। अब ध्यान दीजिए LCM चार आया है और यहाँ हर में भी चार है, तो चार में हम कितना से गुना करेंगे तो चार होगा, एक से। अब हम उसी एक से अंश में जो पाँच है ना उसमें गुना कर देंगे, ठीक है। अब यहाँ माइनस है तो माइनस लिखेंगे, यहाँ है तीन बट्टा दो, यानी इसका हर में दो है, तो दो के पहाड़ा में कितनी बार में चार आता है, दो बार में, दो बार में चार होता है। फिर हम उसी दो से ऊपर अंश में गुना कर देंगे तीन में दो से, फिर से देखिए दूसरा कॉन्सेप्ट, LCM आया है चार, ठीक है, और यहाँ है हर चार, तो हम इस चार से LCM में भाग देंगे, तो चार में चार से भाग देंगे क्या होगा एक, तो एक से हम पाँच में गुना करेंगे, ठीक है। इसी प्रकार माइनस यहाँ है तीन बट्टा दो, तो यहाँ दो है, तो चार में हम दो से भाग देंगे तो कितना होगा, दो होगा, फिर हम दो से ऊपर गुना कर देंगे। आप दोनों कॉन्सेप्ट से समझ सकते हैं। LCM आया है, उस LCM में हम क्रमशः हर से भाग देंगे, फिर भाग देने पर जो संख्या प्राप्त होगा उस संख्या से ऊपर अंश में गुना कर देंगे, ठीक है। तो चलिए अब इसे हल कर लेते हैं। गुना करेंगे पाँच एकन पाँच माइनस तीन दूनी छः बट्टा में चार, तो यहाँ देखिए पाँच माइनस छः है, तो पाँच में से छः घटाएंगे क्या होगा, माइनस एक और बट्टा में चार। यहाँ माइनस एक कैसे आया, क्योंकि हमने छोटी संख्या में से बड़ी संख्या को घटाया है। यदि हम छः में से पाँच घटाते तो प्लस एक होता। जब भी हम छोटी संख्या में से बड़ी संख्या घटाएंगे तो माइनस में मान आएगा। तो दोस्तों इसका आंसर होगा माइनस एक बट्टा चार। तो इस प्रकार हम भिन्न का घटाव बनाते हैं बहुत ही आसानी से हर का LCM लेकर। तो उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो समझ आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर जरूर कीजिए। यदि आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को Subscribe ज़रूर कर लीजिए।